नमस्कार, बहुत स्वागत आपका ज्योतिष दिशा सत्य की राह में। मैं हूं आपके साथ आपका astrofriend santosh santoshi. तो माखन चोर का जन्मोत्सव खूब धूमधाम से सबने मनाया होगा और हमें पूरा यकीन है कि आप लोगों ने हमारे रील द्वारा बताया गया वो विशेष प्रयोग जो माखन मिश्री का था और जो विशेष था, हमने जिसको परसों आपसे शेयर किया था, वो भी आपने ज़रूर कर लिया होगा। मथुरा लगभग हम 10 से 12 वर्ष बाद उपस्थित होंगे। मथुरा में मिलकर भी कुंडली का विश्लेषण, संपूर्ण विस्तार से विश्लेषण और सबसे बड़ी चीज़ हमारे बच्चों के लिए करियर काउंसलिंग एक बड़ा अवसर देने जा रहे हैं। कार्यालय के नंबर पर आप कॉल या व्हाट्सएप कर लीजिए और मिलने का समय सुनिश्चित कर लीजिए। आइए शुरुआत करते हैं अब आज के ज्योतिष दिशा का।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
भाद्रपद माह कृष्ण पक्ष नवमी तिथि है आज। चंद्रमा वृषभ राशि में और नक्षत्र रोहिणी रहेगा दोपहर तीन बज के सैंतीस मिनट तक और उसके बाद मृगशीर्ष योग रहेगा हर्षण। तदनुसार दिनांक 27 अगस्त दिन मंगलवार। मंगलवार के दिन राहु काल का समय दोपहर तीन से चार बजकर तीस मिनट तक और गुलिक काल का समय दोपहर बारह से एक बजकर तीस मिनट तक। राहु काल नए और शुभ कामों के लिए शास्त्रोक्त वर्जित है, इसमें आप आरंभ ना कर ना करें तो बेहतर है। गुलिक काल वो समय होता है जब आप कोई भी नया और शुभ काम आरंभ हर हाल में कर सकते हैं। इस दौरान आरंभ किया हुआ कार्य परवान चढ़ता है और बन जाता है। आगे बढ़ेंगे और अब जान लेंगे आज का स्पेशल भाग्य फल भविष्यवाणी। तो वृषभ का चंद्रमा और चंद्र मंगल दो दो नक्षत्र आज रहने वाले हैं, रोहिणी और मृगशीर्ष, इसे मृगशिरा भी कहते हैं। मेष राशि, उच्च के चंद्रमा का प्रभाव धन संबंधी चिंताओं से आपको बाहर निकालकर कुछ बड़ी उपलब्धि की तरफ ले जाएगा। पढ़ाई आज बेहतर ढंग से आप कर सकते हैं। व्यापार के लिए थोड़ा रिस्क लेना भारी पड़ सकता है। मंगल आपको प्रेरित करेगा। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए कुछ नई शुरुआत आज हो सकती है। आपके लिए कुछ बेहतर स्थिति आज बन सकती है। सरकारी क्षेत्र सकारात्मक परिणाम प्रदान करेगा। उत्तम फल की प्राप्ति होगी। दाम्पत्य जीवन की बात करें तो आज एक दूसरे के प्रति अविश्वास पनप सकता है। मंगल का प्रभाव और मंगलवार दिन नुकसान देगा। स्वास्थ्य, खांसी जुकाम के साथ साथ पेट की समस्या हो सकती है। प्रयोग क्या करना है आज? गुलाब जल उल्टी हथेली पर लेकर अपने ऊपर छिड़काव करें। शुभ रंग आपके लिए आज आसमानी, भाग्य प्रतिशत पचपन। वृषभ राशि, चंद्रमा की स्थिति हर तरह से आपके लिए फेवर में है। चंद्रमा आज कुछ बड़ा करने के लिए आपको प्रेरित करेगा। व्यापार अकस्मात किसी नुकसान की स्थिति में आ सकता है। बिजनेस में रिस्क नहीं लेना है। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए समय हर तरह से पक्ष में रहेगा, शुभ रहेगा। सरकारी क्षेत्र उलझन पैदा कर रहा है। गवर्नमेंट सेक्टर में संभल कर चलने की आवश्यकता है। दाम्पत्य जीवन पति पत्नी के बीच किसी अन्य का प्रवेश दर्शाता है। स्वास्थ्य, कमर दर्द की शिकायत और लीवर की समस्या दिखाएगा। क्या उपाय करना है? वृषभ राशि, आज कच्चे चावल का दान आप अगर आप करते हैं तो आपके लिए दिन को सकारात्मक करना सहज रहेगा। स्वास्थ्य के मामले में आज डाइजेशन की दिक्कत है, ब्रीथिंग प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना है आज? प्रयोग के तौर पर किसी छोटे बच्चे को जल का दान कर दीजिए। शुभ रंग आपके लिए आज सफेद, भाग्य प्रतिशत बावन, फिफ्टी टू। मिथुन राशि, द्वादश के चंद्रमा के साथ दिन का शुभारंभ, शिक्षा की स्थिति उत्तम, मजबूत, इच्छाएं आज प्रबल रहेंगी, बढ़ी हुई रहेंगी।
व्यापार की स्थिति के लिए आज यात्रा अवॉइड नहीं कर सकेंगे। प्राइवेट सेक्टर प्रमोशन, धन का लाभ बॉस की प्रसन्नता दिखाता है। सरकारी क्षेत्र के लिए स्वयं पर विश्वास जागृत करना होगा। आज कार्य क्षेत्र में थोड़ा डामाडोल रहेंगे। दाम्पत्य जीवन, एक बात समझना आपके लिए अनिवार्य है अगर आपकी राशि मिथुन है कि अंतरंगताएं भी अनिवार्य होती हैं। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन खांसी जुकाम की शिकायत और पेट की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना है? प्रयोग के लिए अपने मस्तक पर शहद का तिलक लगाइए। शुभ रंग आपके लिए आज लाल, भाग्य प्रतिशत 50। कर्क राशि, बहुत संतुलित स्थिति है। पढ़ाई आज हर तरह से आपके लिए अनुकूल रहेगा। शिक्षा में किसी प्रकार का दोष नहीं है। परिस्थितियां हर तरह से आपके लिए शुभ रहेंगी। उच्च के राशि स्वामी अपने नक्षत्र में आज पुनः आपको कुछ विशेष कार्य संपन्न होने की प्रसन्नता देंगे। व्यापार थोड़ा तकलीफ दे रहा है, बिजनेस पर ध्यान देने की आवश्यकता है। प्राइवेट सेक्टर में जॉब करने वालों के लिए यात्रा से भागना भारी पड़ेगा। कर्क राशि, सरकारी क्षेत्र एक नई शुरुआत, धन का लाभ, मानसिक प्रसन्नता देता है। दाम्पत्य जीवन एक दूसरे के प्रति भावनात्मक रूप से मजबूत रहेंगे। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन आंख की समस्या और बैक की प्रॉब्लम होगी। क्या उपाय करना है? प्रयोग के तौर पर अपने नाभि पर इत्र लगाइएगा। शुभ रंग आपके लिए आज सफेद, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। सिंह राशि, दसम भाव का जागृत होना आज आपको हर तरह से मजबूत बना रहा है। द्वादशेश होकर के चंद्रमा उच्च के हैं। कुछ इतना बड़ा हो जाएगा जो आपने कभी सोचा नहीं होगा। पढ़ाई के लिए दिन बहुत अनुकूल रहेगा। व्यापार में स्थितियां थोड़ी सी डामाडोल हैं, बिजनेस पर ध्यान देने की आवश्यकता है। प्राइवेट सेक्टर में बात करें तो आज सिंह राशि वालों को नई नौकरी के लिए तलाश पूर्ण होता दिखाई देगा। सरकारी क्षेत्र कुछ स्थिति में इधर उधर से आपको उलझन पैदा करेगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी और बच्चों के साथ घूमने टहलने का कार्यक्रम बनेगा, एक दूसरे को सपोर्ट भी करेंगे। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन कमर दर्द और किडनी की समस्या दिखा रहा है। क्या उपाय करना है? प्रयोग के तौर पर आज स्वयं पर केसर के जल का छिड़काव करिए। शुभ रंग आपके लिए आज केसरिया, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन। कन्या राशि, आइए भाग्य स्थान की यात्रा करते हैं। बहुत चमत्कृत महसूस करेंगे, आज कुछ डिवाइन सा फील करेंगे। शिक्षा की स्थिति और स्तर आपके हिसाब से चल रहा है। व्यापार में मामला आज थोड़ा बहुत डावाडोल हो रहा है, लेकिन जैसा आपने सोचा है उसके हिसाब से कदम बढ़ाना आपके लिए अनुकूलता का परिचय देगा। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए कुछ नई शुरुआत, कुछ बेहतर शुरुआत आज होगी। सरकारी क्षेत्र आज कहीं यात्रा पर जा सकते हैं। धन की स्थिति सुदृढ़ हो रही है। दाम्पत्य जीवन विरक्ति आएगी, मन नहीं करेगा एक दूसरे को देखने का, बात करने का। आज कुछ उचाट उचाट सा मैरिड लाइफ में लगेगा। स्वास्थ्य, खांसी जुकाम की शिकायत हो सकती है। क्या उपाय करना है? आज के दिन प्रयोग के तौर पर अपने ऊपर गंगा जल का छिड़काव करिए। शुभ रंग आपके लिए आज नीला, भाग्य प्रतिशत पचास। तुला राशि, परिस्थितियां थोड़ी सी प्रतिकूल हो रही हैं, थोड़ा संभल कर चलने की आवश्यकता है। अचानक कुछ परेशान हो सकते हैं। पढ़ाई गड़बड़ होगी। आठवें का चंद्रमा है, मन कम लगेगा। व्यापार, धन आएगा आज, पैसे की चिंता मत करिए। अगर आप व्यापारी हैं तो आज पैसा तो आ रहा है। प्राइवेट सेक्टर की नौकरी वालों के लिए आज बॉस के साथ किसी न किसी गूढ़ विषय पर विवाद हो सकता है। सरकारी क्षेत्र, काम से भागना भारी पड़ेगा, छुट्टी उट्टी ज़्यादा मत मांगिए। दाम्पत्य जीवन, एक दूसरे को समझकर और सहने की आदत डालिएगा आज। स्वास्थ्य, कमर दर्द की शिकायत और हड्डी की दिक्कत होगी। क्या उपाय करना है तुला वालों को आज? शिवलिंग पे शहद अर्पण करें। शुभ रंग आपके लिए बादामी, भाग्य प्रतिशत पचास। वृश्चिक राशि, सातवें में मजबूत चंद्रमा की स्थिति आपको आज मानसिक प्रसन्नता प्रदान कर रही है। शिक्षा के निमित्त आज कुछ विशेष योजनाओं को बल मिलने की आवश्यकता और परिस्थिति दिखाई देती है। व्यापार के लिए परिस्थितियों को आज आप संभाल नहीं पाएंगे। बिजनेस में दिक्कतें परिस्थितियों के अनुसार बढ़ रही हैं। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अद्भुत स्थिति दे रहा है, मजबूत स्थिति दे रहा है। सरकारी क्षेत्र को आज संभालने में आप कामयाब होंगे। गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए उत्तम परिणाम देगा। दाम्पत्य जीवन, एक दूसरे को संभाल कर कदम बढ़ाएं।
सब प्रकार से आपके लिए शुभता रहेगी। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन पेट की समस्या, किडनी की दिक्कत दिखाता है। क्या उपाय करना है? वृश्चिक राशि वालों को आज प्रयोग के तौर पर तुलसी के नीचे की मिट्टी से मस्तक पर तिलक करिए। काले रंग की शुभता के साथ छप्पन प्रतिशत का भाग्य। धनुराशि, मैटर हर प्रकार से आपके अनुसार है। पढ़ाई बेहतर कर लेंगे आप, शिक्षा में किसी प्रकार की समस्या नहीं है। व्यापार अनुकूल रहेगा, बिजनेस में साधने की स्थिति बनेगी। प्राइवेट सेक्टर कुछ नई शुरुआत के लिए आज बेहतर परिणाम देगा। सरकारी क्षेत्र को आप कुछ संभाल नहीं पा रहे हैं, जिसकी वजह से समस्याएं गंभीर रूप ले रही हैं। दाम्पत्य जीवन, बाहरी व्यक्ति का सेंध लगाना संभल कर ध्यान दीजिएगा, कोई आस्तीन का सांप मैरिड लाइफ को डिस्टर्ब करेगा। धनुराशि, स्वास्थ्य बेहतरीन है, हर कदम पर आपको लाभ मिलेगा, स्थिति आपके लिए अच्छी रहेगी। स्वास्थ्य के मामले में पेट की समस्या और आंखों की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना है? ओम गं गणपतये नमः ग्यारह बार इस मंत्र का जाप कर लीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज पीला, भाग्य प्रतिशत चौवन। मकर राशि, भाग्य स्थान पर बलवान चंद्रमा आज नई शुरुआत की तरफ इशारा करता है। शिक्षा के क्षेत्र में कुछ बेहतर और नए कोर्स में एडमिशन के लिए विचार कर सकते हैं। व्यापार आपके लिए अच्छा रहेगा, बिजनेस में किसी प्रकार की समस्या नहीं होगी। प्राइवेट सेक्टर में कुछ बेहतर स्थिति आ रही है, हर प्रकार से आपको शुभता मिलेगी। सरकारी क्षेत्र को साधने में आप कामयाब होंगे। गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए सकारात्मक परिणाम देगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी और बच्चों के साथ कहीं घूमने टहलने का कार्यक्रम बनेगा। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन लीवर की समस्या और आंखों की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना है? आज प्रयोग के तौर पर अपने हाथों से किसी छोटे बच्चे को कुछ खाने के लिए देना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज बादामी, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। कुंभ राशि, चंद्रमा की स्थिति आज चतुर्थ भाव में जागृत हो गई है। शिक्षा हर तरह से आपके लिए उत्तम है, पढ़ाई में लाभ हो रहा है। व्यापार एक नई शुरुआत की तरफ इशारा करता है, बिजनेस में कुछ बेहतर शुरुआत होगा। प्राइवेट सेक्टर में स्थितियां थोड़ी सी परेशान कर रही हैं, संभल कर चलने की आवश्यकता है। सरकारी क्षेत्र में लंबी यात्रा की तरफ इशारे हैं, कहीं भेजे जा सकते हैं, आज तैयार रहिएगा। प्रमोशन के लिए पैरवी की जा सकती है। दाम्पत्य जीवन एक दूसरे के प्रति भावनात्मक रूप से आज मजबूत रहेंगे, स्थिति अच्छी रहेगी। स्वास्थ्य, पेट की समस्या और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। प्रयोग क्या करना चाहिए कुंभ राशि वालों को? आज 21 बार ओम नमः शिवाय का जाप करिए। शुभ रंग आपके लिए आज बैगनी, भाग्य प्रतिशत तिरपन। मीन राशि, चंद्रमा की स्थिति आज तृतीय भाव में है। आलस्य बहुत आएगा, काम में मन नहीं लगेगा, पढ़ाई से आज विमुखता रहेगी, किताब उठाने का दिल नहीं करेगा। व्यापार आपके लिए बेहतर रहेगा, बिजनेस में स्थितियां बहुत अच्छी रहेंगी। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ नई शुरुआत की तरफ इशारा करता है, प्राइवेट सेक्टर में सकारात्मकता रहेगा। सरकारी क्षेत्र लंबी लड़ाई की तरफ ध्यान देता है। दाम्पत्य जीवन का विशेष ध्यान दे। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन बैक की प्रॉब्लम और आंखों की समस्या दिखाता है। क्या उपाय करना है? प्रयोग के तौर पर आज किसी छोटे बच्चे को कुछ खाने पीने के लिए देना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज बादामी, भाग्य प्रतिशत पचास। राशियों की स्थिति के बाद आइए चर्चा करेंगे अब आज के सक्सेस की का। लेकिन आपको बताएं कि मथुरा तीस इकतीस को हम बिल्कुल समय मत गंवाइएगा, मिलने के लिए जरूर समय ले लीजिएगा। आपके लिए यह एक विशेष प्रभाव रहेगा। आपको बस कदम बढ़ाना है, अनुकूलता चाहिए तो कदम बढ़ाइए। चर्चा आगे की तरफ सक्सेस की, दिनांक 27 अगस्त का सक्सेस की। उल्टे हाथ की छोटी उंगली में सरसों का तेल लगाकर अपने कान के पीछे लगाइए। मंगल का प्रभाव मृगशिरा नक्षत्र आज, मृगशीर्ष नक्षत्र आज दोपहर तीन बज के पैंतीस मिनट पे लगेगा। सब कुछ संतुलन में ला करके रख देगा, जरूर कर लीजिएगा। भाग्याक्षर 27 अगस्त का भाग्याक्षर मेष पा, वृषभ वा, मिथुन हा, कर्क छोटा अ, सिंह ग, कन्या च, तुला ध, वृश्चिक फ, धनु या, मकर भ, कुंभ ग, मीन छ, छतरी वाला छ।
चर्चा अब आज के आयुष्मान भवः की। आज का आयुष्मान भवः, आज जन्म पाए लोगों के लिए उपाय करना होगा। किसी छोटे बच्चे को कुछ खाने के लिए देना परम शुभ रहेगा। किसी मंदिर में रुद्राभिषेक करवाइए, एक माला गायत्री मंत्र का जाप करिए और तीन पीपल के पौधे कहीं लगा दीजिए। 27 अगस्त जिनकी मैरिज एनिवर्सरी है, किसी सफाई कर्मचारी को नमक का दान करना है, रुद्राभिषेक करवाना है और दो बरगद के पौधे पति पत्नी मिलकर लगा दें, जरूर लाभ होगा, परम पावन शुभता रहेगी। तो आइए मुलाकात करते हैं मथुरा में और भोपाल में। अपॉइंटमेंट लगातार चल रहे हैं, किसी भी नंबर पर कॉल करके अपॉइंटमेंट बुक करवा सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, धन्यवाद। Have a nice day. जय श्री कृष्णा, श्री राधे।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य santosh santoshi जी ने अपने तेरह वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप। समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है। कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रहदीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग-अलग ग्रहदीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रह दीप, व्यापार के लिए बुध ग्रह दीप, संतान के लिए संतान गोपाल, धन हेतु महालक्ष्मी, कर्ज कोर्ट विवाद मंगल ग्रह दीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रह दीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रह दीप। दीप एक, खुशियां अनेक।